हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 10 एक्सरसाइज 3.3 एक्सरसाइज 3.3 में हम सब्स्टिटुशन में थड़ के बारे में पढ़ रहे हैं कॉशन फर्स्ट और सेकेंड हम कंप्लीट कर चुके हैं पिछली वीडियो में अब हम करेंगे कॉशन नमबर 3 से स्टार् इनमेंट हमारे पास क्या है दा डिफ्रेंस बिट्विन टू नमबर सेज़े 26 कोई भी हमें दो नमबर दिये गई हैं उन दोनों का डिफ्रेंस क्या है 26 एंड वन नमबर इस त्रे टाइम्स दा अधर और एक नमबर है वह दूसरे नमबर का 3 टाइमस हैं फाइंड देम नमबर हम क्या मान के चले कि फर्स नमबर हमने मान लिया एक्स एंड अधर नमबर दूसरा नमबर हमारे पास क्या आएगा वाई दो नमबर हो गए हमारे पास अब देखते हैं कंडिशन क्या है डिफ्रेंस बिट्विन टू नमबर से 26 है दोनों नमबर के वीच का डिफ्रे से 3 times y is equal to किसके है x के और x minus y is equal to 26 दो equation है दोने equations को solve करेंगे हम कैसे देखो first equation में x की value मिल गए में putting the value of y in equation second x की जिए कि अपर हम क्या put कर देंगे 3y minus y is equal to 26 3y में से y minus करेंगे क्या आएगा minus 2y आजेगा मार पास is equal to 26y इधर रखेंगे 2 को इधर लेके आएगे 26y 2 2 से cancel कर दिया 13 अब मार पास y क्या आगया 13 y की जो value आई है उसको हम substitute कर देंगे किसमे equation first में y की value मार पास क्या आए 13 x is equal to 3y 3 x 13 3 x 13 की multiply क्या आएगा 39 then first number हमार पास क्या था x तो first number क्या आया 39 और second number क्या आगया हमार पास है 13 यह था question number 3 का first next है हमार पास है second the larger of the two supplementary angles supplementary angles कौन से होते हैं ऐसे angles जिनका sum 180 degree होते हैं the larger of two supplementary angles दो supplementary angles दे रखे हैं means supplementary angles दे रखे हैं तो उन दोनों में जो larger है exceeds the smaller चोटे वाले से बड़ा है कितना 18 degree find them find करेंगे कैसे find करेंगे देखो हमारे पास क्या दे रखा है let the larger angle हमने क्या मान लिया x जो बड़ा angle हो हमारे पास क्या लेके चले x and smaller angle smaller angle हमने क्या मान लिया y we know that the sum of the measure of angle of supplementary pair is always 180 है हमने पीछे पड़ा हैं कि हमारे पास supplementary angles हैं उसके जो पेर होते हैं उसका sum कितना होता है 180 तो दोनों angles का sum कितना आजेगा x plus y is equal to 180 first condition हो गई second हमारे पास क्या दे रखा है जो बड़ा number है वो छोटे वाले से 18 ज्यादा है it means दोनों का difference कितना है 18 x minus y is equal to 18 यह हमारे पास equation number 2 आगई from second equation second से हमने value निकाल ली x minus y is equal to 18 है x is equal to minus y को इदर ले क्या है प्लस हो गया 18 plus y यह आगई equation number 3 अब जो हमने second से निकाल ली है तो किस में put करेंगे first में x plus y is equal to 180 x की जिगा हम क्या रखेंगे 18 plus y plus y is equal to 180 18 plus y y कितना आजेगा 2y और 18 को इदर ले हैंगे 2y is equal to 180 minus 18 180 में 18 minus 18 कर दिया क्या आया 162 तो 2y था y is equal to 2 इदर डिवाइड में आएगा 162 by 2 कितना आया 81 degree तो यह हमारे पास क्या आगए smaller angle larger angle कितना इस से बड़ा है putting the value of y in equation third x is equal to 18 plus y y की value आगे 81 x is equal to 18 plus 81 कितना आया 99 degree तो हम क्या बॉल देंगे जो larger angle है वो x था x की value कितनी आई 99 smaller angle y था और y की value कितनी आई हमारे पास से 81 यह थी हमारे पास से दोनों next है हमारे पास से part number 3 third part में क्या दे रखे आपको the coach of cricket team buy 7 bets and 6 balls for rupees 3800 एक coach ने 7 bet और 6 बॉल खरे दी कितने में 3800 रूपीज में later बाद में CY 3 bet and 5 balls बाद में उसने 3 bet और 5 balls खरे दी और 1750 रूपीज में find the cost of each bet हर एक bet की cost और हर एक ball की cost find करो कैसे find करेंगे मान के चल पड़ेंगे let the cost of a bet कितना है X एक bet है उसकी cost हमने क्या मान ली X और एक ball की cost हमने क्या मान के चले Y अब हमारे पास condition क्या है कि 7 bet खरे दे और 6 ball खरे दी 7 X प्लस 6 Y कितने रूपे में 3800 में इसी तरह second condition क्या थी 3 bet और 5 ball so 1750 में खरीदे तो क्या आगे 3 X प्लस 5 Y is equal to 1750 रूपेज from equation second second equation से हमने value निकाली X की कैसी 3 X प्लस 5 Y is equal to 1715 3 X इदर क्या आजेगा प्लस 5 Y था माइनस 5 Y होजेगा इदर 3 multiply था इदर divide में आजेगा तो हमारे पास क्या आजेगा X is equal to 1750 minus 55 divided by 3 इसको हमने क्या नाम दे दिया equation number 3 substitute the value of X in equation first जो हमने value second से निकाली है तो हम किस में substitute करेंगे first में substitute करेंगे 7 X की value क्या आजेगा हमारे पास 750 minus 55 by 3 plus 6 Y is equal to 3800 यहां से हमने क्या किया 3 LC हमने लिया 3 6 जा 18 हो जाएगा और 3 को इदर ले आएंगे and 7 के अंदर multiply की 7 और 750 की multiply 12200 ए 50 minus 75 जा 35 5 plus 18 Y is equal to इसके और 3 की multiply 11400 अब इदर देखो minus 35 plus 18 minus कर देंगे कितना आएगा minus 17 Y is equal to 11400 minus 12250 अब यह minus 17 Y है इदर इसमें से minus करेंगे minus के ज्यादा है कितने ज्यादा है 850 तो क्या आजएगा minus 850 minus से minus cancel Y is equal to 850 by 17 17 5 जा 85 और 0 के as it is तो Y is equal to उमारे पास कितना आया 50 Y की value हमने निकाल ली अब इसको अगर हम 3rd के अंदर put कर देंगे तो X की value आजएगी X is equal to 17 50 minus 5 Y की जेगे 50 by 3 17 50 minus 5 5 जा 25 क्या आजएगा 250 से minus करेंगे 1500 by 33 से cancel कर दिया 500 X की value क्या आई 500 तो cost of bet क्या आजएगा हमारे पास 500 and cost of a ball क्या आजएगा Y कितना था 50 rupees दोनों की cost find करने हमें ठीके Next हमार पास question number 4 4th part क्या है The taxi charges in this city consist of a fixed charge together with the charge for the distance covered एक taxi charge बता रखा है किसी city के अंदर जो taxi लेते हैं taxi का charge दे रखा है कि एक तो fixed charge है और एक per kilometer पे charge है जितना हम distance से cover करेंगे For a distance of 10 kilometer एक 10th kilometer की distance cover की The charge paid is rupees 105 और कितने रुपे paid किये 105 And for a journey of 15 kilometer और एक 15 kilometer की जर्नी की The paid charge is paid is 155 तब कितने पैसे लगे 155 What is the fixed charge उसका fixed charge क्या है And charge per kilometer और per kilometer charge क्या How much does ये person have to pay the traveling distance of 25 kilometer ये पूछ रखा है 25 kilometer अगर कोई आद में distance cover करेंगा तो उसके लिए उसको कितना charge पे करना पड़ीगा अब देखो question में आपको दे रखा है एक तो fixed charge है जो आपको लगड़ा ही लगड़ा है चाहिए आप एक किलोमेटर की distance करो चाहिए आप दस किलोमेटर की fixed charge है कि जब आपने taxi को rent पे किया है तो वो लगए गए लगएगा उसके बाद है per kilometer per kilometer मेंसे जितनी भी distance अम आगे cover करते जाएंगे पर kilometer पे इतना rate बढ़ता जाएगा जैसे per kilometer 8 rupees है तो 1 kilometer के लिए 8 rupees है फिर 2 kilometer चले तो 82 जाए 16, 3 kilometer के लिए 8, 3 जाए 24, 4 के लिए 8, 4 जाए 32 ऐसे ही हमारे पास है 88 rupees लगते जाएंगे इसी तरह से इसमें है हमारे पास क्या है let fix charge है fix charge हमने कितना मान लिया X है और per kilometer charge कितना है Y दोनों charge लिएके चल पड़े हम अब according to question क्या है कि उसने 10 kilometer की distance कवर के और 105 rupees submit करवाई अब देखो fix तो है हमारे पास X है और उसके अंदर कितना add कर दिया हमने 10 kilometer का per kilometer charge है तो 10 Y और total उसने कितने पैसे पे किये है 105 दूसरे क्या है 15 kilometer के लिए उसने 155 पे किया उसमें क्या आएगा fix charge plus 15 kilometer का per kilometer charge is equal to कितना है 155 दो equation आ गई दोनों equations को solve करके X और Y की value निकालेंगे सबसे पहले from equation first first equation क्या है X plus 10 Y is equal to 105 X is equal to 105 इदर आएगा minus 10 Y अब इसको first से निकाल लिया तो किसमें put करेंगे second में substitute the value of X in equation second equation second में हमार पास क्या है X plus 15 Y is equal to 155 X की जिगे हम क्या रखेंगे 105 minus 10 Y plus 15 Y is equal to 155 105 को इदर लेके आएगे minus में आएगा और 15 में से 10 जाएगा 5 Y is equal to इसमें से minus कर देंगे 50 आजेगा Y is equal to 50 by 5 cancel कर दिया Y की value आपके पास क्या आजाएगे 10 तो हमारे पास fixed जो पर किलोमेटर चार्ज है वो कितना है 10 रूपीज now putting the value of Y in equation first equation first में put करेंगे X is equal to third में sorry X हमारे पास कितना equation third में put किया X is equal to 105 minus 10 Y is equal to 105 minus 10 और Y की value क्या आई 10 105 minus 10 10 जो 100 105 में से 100 को minus क्या क्या आया 5 तो X हमारे पास क्या आजाएगा 5 अब हमें पता चलगा fixed charge कितना है 5 रूपीज और per kilometer charge कितना है 10 रूपीज हमें कितने kilometer के लिए निकालना है charge for 25 kilometer अगर 25 kilometer के लिए निकालना है तो equation क्या बढ़नेगी X plus 25 Y X की value कितनी आई 5 plus 25 और Y Y हमारे पास कितना है 10 25 के और 10 की multiply 250 250 plus 5 कितना आजाएगा 255 रूपीज next है part number 5 if fraction becomes 9 by 11 एक fraction 9 by 11 हो जाता है if 2 is added to both the numerator and denominator अगर उसके numerator और denominator में 2 एड़ कर दें तो fraction 9 by 11 हो जाता है if 3 is added to both और अगर दोनों में 3 एड़ कर दें it becomes 5 by 6 वो 5 by 6 हो जाता है find the fraction fraction find करो कैसे देखो let numerator हमारे पास क्या लेके चले X है and denominator हमने क्या ले लिया Y fraction क्या आ जाएगा X by Y first condition क्या है कि numerator and denominator दोनों में 2 एड़ कर दे according to question X plus 2 और divided by Y plus 2 is equal to क्या हो जाता है 9 by 11 cross multiply कर देंगे इसकी multiply क्या आजेगी 11 की multiply कर देंग X plus 2 से और 9 की multiply Y plus 2 से 11 X plus 11 टू जा 22 is equal to 9 Y plus 9 टू जा 18 11 X plus से इदर ले किया है minus 9 Y is equal to 18 minus 22 11 X में से 2 Y जाएगा sorry 11 X एड़ 2 9 Y है अलग-अलग है हमारे पास तो इसको हमने क्या नाम दे दिया 18 minus 22 कितना हैगा minus 4 equation number first second condition क्या X plus 3 और Y plus 3 numerator denominator दोनों में 3 को अगर हम add कर देंगे तो क्या जाएगे 5 by 6 fraction अब cross multiply कर दिया हमने 6 की multiply कर देंगे किस के साथ है X plus 3 के साथ कर देंगे तो 6 X plus 3 is equal to 5 की कर दिया Y plus 3 के साथ 6 X plus 6 3 जा 18 is equal to 5 5 plus 5 3 जा 15 6 X इदर से ले किया है minus 5 Y 15 इदर ले आए minus 18 क्या आजएगा 6 X minus 5 Y 15 minus 18 क्या आएगा minus 3 इसको मने नाम दे दिया equation number 2 अब equation first और second को solve करेंगे और X और Y की value find करेंगे देखो by equation second equation second क्या है 6 X minus 5 Y minus 3 अब इससे solve किया 6 X minus 3 को इदर ले आए plus 3 हो जाएगा और 5 Y 5 इदर multiply इदर आएगा divide में तो क्या आजएगा 6 X plus 3 divided by 5 equation number 3 equation number 3 हमने किस से निका ले second से तो put किस में करेंगे first में first क्या है 11 X minus 9 Y 11 X minus 9 और Y की जाएगा 6 X plus 3 by 5 is equal to minus 4 अब यहां से दिखो 5 हमारे पास LCM आ जाएगा यहां बाई में 1 है तो 5 के और 11 के multiply 55 X LCM उदर जाएगा तो multiply होगा minus 4 multiply 5 और इसके अंदर multiply कर देंगा 9 6 जा 54 X plus minus minus 9 3 जा 27 55 में से 54 माइनस कर दिया क्या आया X is equal to minus 20 और plus 27 27 में से 20 जाएगा Y में रखेंगे third Y is equal to 6 multiply 7 plus 3 by 2 equation में पुट कर दिया 6 7 जा 42 plus 3 by 5 42 plus 3 45 by 5 5 से cancel कर दिया 9 Y के value हमारे पास क्या आई 9 और Y 9 आ गया X हमारे पास 7 था तो fraction क्या था X by Y X by Y कितना हो जाएगा 7 by 9 यह था हमारे पास question number 5 next question number 6 5 years hence 5 years hence the age of Jacob will be 3 times that of his son hence में सो तब बाद में 5 साल के बाद the age of Jacob Jacob की age will be हो जाएगी 3 times 3 गुना that of his son अपने पुत्र की age Jacob की age अपने पुत्र की age से 5 साल के बाद 3 गुना हो जाएगी 5 years ago वो 5 साल पहले Jacob is was 7 times that of his son 5 साल पहले Jacob की age अपने पुत्र की age से 7 गुना थी what are there presentation उनकी presentation find करो देखो let Jacob is Jacob की age हमने क्या मान ली X year and his son जो और उसके son की age क्या मान ली 5 years according to question क्या है after 5 years 5 years के बाद हमारे पास क्या आजाएगी इसमें भी 5 age हो जाएगा इसमें भी 5 age हो जाएगा और कितना आजाएगा हमारे पास according to question क्या दे रखा है कि अपने पुत्र की age से 3 गुना होगी अगर उनके पुत्र की age को 3 से multiply कर देंगे तो वो Jacob की age के equal हो जाएगी X plus 5 is equal to 3 times y plus 5 x plus 5 is equal to 3 y plus 15 इसको इधर लेकियाएगे X minus 3 y 5 को इधर लेकियाएगे 15 minus 5 10 इसको उनके नाम दे दिया first 5 years ago 5 साल पहले पहले कितनी थी X minus 5 5 और यह क्या थी Y minus 5 और कितने टाइम्स थी 7 times अब इसके multiply करेंगे 7 y इसको उनके रिख दिया X minus 5 अंदर 7 y minus 7 5 जाए 35 इसको इधर लेकिया X minus 7 y is equal to minus 30 और किया प्लस में जाएगा तो क्या आ जाएगा हमारे पास से 35 में से 5 गटा दिया minus 30 यह equation number 2 हागे Y equation second equation second क्या है X minus 7 y is equal to minus 30 यहाँ से X की value निकाल ली minus 30 plus 7 y equation number 3 अगर हमने second से निकाल ली है तो किसमें put करेंगे first में put करेंगे putting the value of an equation first X हमारे पास क्या है minus 30 plus 7 y इसको क्या लिख दिया 7 y minus 30 minus 3 y is equal to 10 7 में से 3 जाएगा 4 y is equal to 10 और इसको इधर लेकिया है plus 30 y is equal to 40 by 4 cancel कर दिया y is equal to 10 putting the value of y in equation third अभी इसको क्या है third में put करेंगे X is equal to minus 30 plus 7 multiply 10 minus 30 plus 70 70 में से 30 जाएगा 40 X के value हमारे पास क्या आए 40 तो Jacob की इस हमारे पास क्या थी X X की हमारे पास कितने आ गई 40 years and Sun की इस क्या थी Y और Y की हमारे पास क्या आए 10 तो Jacob की इस 40 years है और Sun की इस 10 years ओकी ये थी हमारे exercise 3.3 complete हो गई Thank you